हाय दोस्तों, मैं विजय आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जिसको हम दो बार chart of the week में दे चुके हैं। इस समय स्टॉक पिछले छः वीक से एक रेंज के अंदर काम कर रहा है और साथ में बहुत ही खास chart pattern जिसको हम inverted head and shoulder chart pattern कहते हैं, वो वीकली में इस स्टॉक के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए, हमने इस स्टॉक को दो बार chart of the week में दिया है, तो जब भी, भी स्टॉक के अंदर कुछ chart pattern ठीक ठाक बनता है तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि स्टॉक के ऊपर दोबारा रिव्यू वीडियो बनाया जाए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम उसी स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं, किस तरह के यहाँ पे pattern बन रहे हैं और अब आपको क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं उसके अंदर मेरी खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है, ये सिर्फ एजुकेशन के मकसद से है। अगर आपको कुछ करना है खरीदारी या बिकवाली तो अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर आप कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं time technoplast लिमिटेड के बारे में और आज का क्लोजिंग भाव है एक सौ साठ रुपये का और आज के दिन लगभग यहाँ पे साढ़े छः परसेंट की तेजी हमको स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। अगर मैं कुछ यहाँ पे फंडामेंटल की बात करता हूँ तो देखिए छत्तीस सौ दस करोड़ रुपए मार्केट कैप है। आपको स्टॉक का यहाँ पे देखिए पी नजर आ रहा होगा पंद्रह पॉइंट छः का पी है, जबकि इंडस्ट्री पी है थर्टी फोर पॉइंट थ्री का, तो मतलब इंडस्ट्री पी के आधे से भी कम पे हमको ये स्टॉक यहाँ पे मिल रहा है। और अगर मैं यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करता हूँ तो zero point three nine debt to equity ratio है और टोटल जो कर्ज है आठ सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का है। तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी ठीक ठाक है, एक के अंदर अपना डेट टू इक्विटी रेशियो होना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, अगर आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने TELEGRAM CHANNEL का लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास time technoplast का ये एक डे चार्ट है और इस डे चार्ट के अंदर देखेंगे कि पिछले कुछ टाइम से लगभग दो महीने हो चुके हैं स्टॉक अपनी एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। नीचे एक सौ चालीस रुपए का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो ये रेजिस्टेंस बना था, रेजिस्टेंस जब ब्रेक हो जाएगा तो नेक्स्ट टाइम वो सपोर्ट बन के आने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लगातार ये सपोर्ट हमारे पास बनते हुए जा रहे हैं एक सौ चालीस के लेवल की। अगर मैं यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करूंगा तो ये येलो कलर का जोन अपना रेजिस्टेंस है, जो राउंड फिगर में हम एक सौ साठ रुपए का लेके चलेंगे, जिसके पास आज क्लोजिंग हुई है। तो आप यहाँ को खुद नजर आ रहा होगा कि आज की ये वाली कैंडल है जो ठीक हमारे इस रेजिस्टेंस जोन के पास में क्लोज हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पे अगर अपना एक सौ साठ रुपए के लेवल time technoplast यहाँ से ब्रेक करता है तो फिर से स्टॉक के अंदर एक नई तेजी हमको देखने को मिलेगी। अब हमको जो हमारा स्टॉप लॉस है, क्योंकि मैंने अभी आपको कहा था कि स्टॉक हम दो बार chart of the week में दे चुके हैं, तो यहाँ से अगर एक सौ साठ ब्रेक होता है तो हमारा जो स्टॉप लॉस है अब एक सौ चालीस रुपए का हो जाने वाला है, क्योंकि जो अपना एसएल है ना उसको ट्रेल कर लेना, एक सौ चालीस का कर लेना, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एक सौ चालीस का बन के आ रहा है। अब ये अपने पास में वीकली चार्ट है।
और इस वीकली चार्ट में देखेंगे तो हम ऑल इज़ वेल देखने वाले हैं कि हमारा ऑल इज़ वेल इसके अंदर बना नहीं बना, क्योंकि डे चार्ट के ऊपर तो ट्वेंटी एम को ब्रेकडाउन कर चुका है। हम वीकली पे बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए वीकली, ये अपनी वीकली ट्वेंटी एम है और इस समय जो ट्वेंटी एम ए का लेवल है, मैं यहाँ पे आपके लिए लिख ले देता हूँ, ट्वेंटी ई एम ए हमारी चल रही है एक सौ उनचालीस रुपये, स्टॉक का भाव है एक सौ साठ रुपये। तो यहाँ पे ये जो करेक्शन नजर आ रही है आपको, ये एक टाइम करेक्शन है और लगभग ट्वेंटी एम ए आ चुकी है अपनी, ऑल इज वेल लगभग बनने जा रहा है। तो यहाँ पे जैसे ये ब्रेक होगा नई तेजी इसके अंदर आ सकती है। और जो भी हम डे चार्ट के ऊपर देख रहे थे, मैं आपको देखिए वीकली चार्ट पे दिखा रहा हूँ। एक ये वीक की कैंडल है, इस कैंडल के अंदर एक दो तीन चार पाँच सात वीक हो चुके हैं, मतलब एक बड़ी ग्रीन कैंडल के अंदर सात वीक हो चुके हैं। इसी कैंडल के अंदर अभी तक अपना time technoplast का स्टॉक काम कर रहा है। तो आप एक तरह से ये कह सकते हैं कि इनसाइड कैंडल वीकली पे लगातार इसके अंदर बनती हुई जा रही है। तो एक सौ साठ रुपए के breakout के लेवल का हमको यहाँ पे वेट करना है। अब देखिए ये अपने पास में time technoplast का एक वीकली चार्ट है और इस वीकली चार्ट में देखेंगे तो एक सौ साठ रुपए का जो लेवल है ना, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन के आ रहा है। यहाँ देख सकते हैं ये अपने पास सपोर्ट रहा, ये सपोर्ट रहा, यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ तो ये दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है। तो इस वजह से यहाँ पे एक सौ साठ रुपए का ये रेजिस्टेंस ले रहा है। और आपको अच्छी तरह से याद होगा कि जब भी हमने दो बार chart of the week में दिया है, एक सौ साठ रुपए का आपको टारगेट बताया है। एक सौ साठ अगर ब्रेक हो जाता है तो अगला जो महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है वो इसका लगभग दो सौ बीस से लेकर दो सौ तीस रुपए का है। pattern की बात मैं कर रहा था तो यहाँ पे देख सकते हैं ब्रेकडाउन हुआ था तो ये लेफ्ट शोल्डर हो गया, ये पूरा अपने पास में हेड हो गया, हेड के बाद ये राइट शोल्डर हो गया। तो इस तरह से वीकली के ऊपर हमको inverted head and shoulder chart pattern time Technoplast के अंदर बन रहा है। अगर आपके पास में स्टॉक है तो आपको निश्चित तौर पे अभी इस स्टॉक को यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। और प्राइस एक्शन देखेंगे तो लगातार हायर हाई व हायर लो बनते हुए जा रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये अपने पास में हायर हाई, ये लो इस लो से ऊपर बना है, ये हायर लो, अगला हाई ये बना है जो इस हाई से ऊपर बना है, ये हायर लो हो गया, सॉरी हायर हाई हो चुका, ये लो इस लो से ऊपर बना है, ये हायर लो हो गया, नया हाई ये लगा दिया तो ये हायर हाई हो गया। तो इस तरह से time technoplast अगर मैं प्राइस एक्शन का देखूं तो हायर हाई व हायर लो लगातार बनते हुए चल रहा है। तो जब तक ये pattern है आपको निश्चित तौर पे स्टॉक के अंदर होल्ड करना चाहिए। और बहुत ही क्लासिक chart pattern अपना inverted head and shoulder chart pattern इसके अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है time technoplast के अंदर। और यहाँ पे एक जो अच्छी चीज मुझे नजर आई है कि वॉल्यूम यहाँ पे बहुत बढ़िया वॉल्यूम अभी भी इस स्टॉक के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम इसके अंदर लगातार आती हुई जा रही है। तो आपको इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए और निश्चित तौर पे जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस का लेवल है वो ये लेवल मिलेगा जो हमको दो सौ पच्चीस के आसपास मिलने वाला है। तो इस तरह से आज के इस वीडियो के अंदर हमने time technoplast के स्टॉक के चार्ट के एनालिसिस किए। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें।